हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है DECODE IAS के यूट्यूब चैनल पर। हम लोग social issues को ही कंटिन्यू करेंगे।
तीसरा टॉपिक और वो है marital rape. Marital rape और कॉन्जुगल राइट्स, ये दो अलग अलग चीजें हैं। Marital rape exactly normal easy language में मतलब यह है कि जब कोई पति पत्नी में अगर लड़का या लड़की के ऊपर कोई उसकी मर्जी के खिलाफ सेक्सुअल असॉल्ट करता है, इंटरकोर्स वाले लेवल तक पहुंचने की कोशिश करता है सामने वाले की मर्जी के खिलाफ, जस्ट because कि वो उसका पति पत्नी है, तो that is a marital rape. India में ये रिकॉग्नाइज नहीं है अनफॉर्चुनेटली। क्यों रिकॉग्नाइज नहीं है ये? ये इसलिए रिकॉग्नाइज नहीं है क्योंकि कुछ धर, धार, कुछ धर्म के लोग, कुछ धार्मिक लोग ये कहते हैं कि अगर हम इसको एक्सेप्ट कर लेंगे तो कल को हर दिन केसेस आएंगे कि आज मेरे साथ marital rape हो गया, कल मेरे साथ marital rape हो गया। दूसरा आर्गुमेंट ये था कि जो लड़कियां हैं उनके साथ भी बहुत ज्यादा अत्याचार होता है, तो उन, वो उनका प्रॉब्लम कैसे रिजॉल्व करेंगे। तो this is the overall problem of marital rape. और धर्म, धर्म के नाम पे कुछ लोग ऐसे थे जो कहते थे कि शादी जो है वो एक, एक धर्म में बंध जाता है, दो आत्माएं, दो जिस्म, ये सब चीजें। तो अगर आप ये marital rape पे घुसा देंगे उसके अंदर तो फिर ये, ये, ये जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस में रुकावट आ जाएगी। कॉन्जुगल राइट्स क्या है? कॉन्जुगल राइट्स वो राइट्स हैं जो एक पति पत्नी शेयर करते हैं the moment they get into a wedlock. जैसे मैं तुमसे कहूं कि म्यूचुअल रेस्पेक्ट लड़का लड़की को करेगा, लड़की लड़के को करेगी, this is a part of conjugal right. अगर तुम लोगों ने थप्पड़ मूवी देखी होगी, वहां पे भी ये कंजुगल राइट्स के बारे में ही है। अगर डिवोर्स होता है तो जो कॉम्पेंसेशन मिलता है that is also because you have conjugal rights. पति के मरने के बाद उसकी प्रॉपर्टी उसको मिलेगी या vice versa, this is also because of conjugal rights. So conjugal rights तभी मिलेगा जब कॉन्जुगल रिलेशंस होंगे, और उस कॉन्जुगल रिलेशंस में यह है ना कि म्यूचुअल रिस्पेक्ट करना है, तो marital rape के म्यूचुअल रिस्पेक्ट में होता है। ये एक इशू है। ये समझते हैं न्यूज में क्यों है marital rape and conjugal rights. Recently centre sought reasonable time, centre demand कर रहा है reasonable time from Delhi High Court to share government opinion on marital rape after consultation with all the stakeholders. Marital rape represents any non-consensual sexual intercourse or consent gained by using any kind of fear, fraud, or under situation of unsoundness, unsoundness of mind or intoxication. जो जो ग्राउंड्स पे रेप होता है सेम टू सेम ग्राउंड्स पे तुम वही चीज कर रहे हो, लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि वहां पे एक अनजान लड़की होती है या जानी पहचानी लड़की होती है, यहां पे वो तुम्हारी लीगली वेडेड वाइफ है, बाकी और कोई डिफरेंस नहीं है। Such sexual intercourse or rape between non-spouse is illegal, but marital rape, the act of having non-consensual sexual intercourse with one's wife, is kept outside the definition of rape in many countries, including India. Under Section 375 of the IPC, यानी कि Indian Penal Code, non-consensual sexual intercourse or sexual acts by a man with his own wife, the wife not being under 15 years of age, is kept as exception outside the definition of rape. 15 साल से अगर नीचे है तुम्हारी बीवी और तुम उसके साथ जबरदस्ती करते हो, 15 साल से अगर नीचे है और तुम जबरदस्ती करते हो तो तुम फंसोगे।
लेकिन अगर 15 साल के ऊपर है तुम्हारी बीवी और उसके साथ तुम जबरदस्ती करते हो, then you are exempted, you are absolutely exempted. Think about that woman, think about that, not only you, think about that lady, think about that girl. 16-17 साल की है, 18 साल की है, 19 साल की है, उसके ऊपर मान लो एक 27-28 साल का लड़का है। इमेजिन अ सिचुएशन, वो नशे की हालत में आता है, वो उसके साथ जबरदस्ती करता है, पीटता है, मारता है, अगर वो रोकती है तो। अगले दिन सुबह वो उसका नशा उतरता है, वो एकदम अच्छा इंसान बनके क्या हुआ तुमको ऐसा पूछता है। वो लड़की कल को यही चीज अपने मम्मी पापा को नहीं बता सकती आउट ऑफ शर्म, किसी को नहीं शेयर कर सकती क्योंकि उसे पता है कि इसका कोई रेमेडी नहीं है। यही हरकत अगर उसी आदमी ने किसी दूसरे लड़की के साथ की होती तो अभी वो जेल में होता। ये प्रॉब्लम है, ठीक है। Section 376 capital A criminalises rape of judicial separated wife. अगर तुमने जुडिशियल सेपरेट हो चुके हो वाइफ से, मतलब अभी तुम अपनी वाइफ के साथ एक लीगली, um, वेडलॉक में नहीं हो, तुम्हारा सेपरेशन हो चुका है, और उसके बाद तुम सेम चीज अपनी वाइफ के साथ करने, सेपरेटेड वाइफ के साथ करने जाते हो, then it will be a crime obviously, क्योंकि वो फिर वाइफ नहीं है, एक्स वाइफ बन गई है। एक्स वाइफ के साथ कुछ करने जाओगे फंसोगे, ठीक है। Next, the right for restitution of conjugal right under the divorce act, special marriage act, Hindu marriage act, यहां पे ये किया, ये है कि the either of the spouse carries the rights. मैंने जैसे कहा कि लड़का और लड़की दोनों को कुछ अधिकार मिलता है out of a conjugal relation, out of a conjugal relation, माने कि मैरिज के साथ साथ, ठीक है। और ये राइट्स जो है वो एक्सरसाइज करते हैं जब भी उनका डिवोर्स होता है अंडर द डिवोर्स एक्ट और स्पेशल मैरिज एक्ट, किसी भी हमारा जो सेपरेट पर्सनल लॉज है। Section 3 of the protection of women from from domestic violence, section 3 of the protection of women from domestic violence 2005 का जो एक्ट है, contradict the exceptions provided under section 376 and consider any physical, sexual, verbal, emotional abuse as domestic violence. Now understand the, the, the paradox. IPC जो है वो कहता है कि अगर एक आदमी अपने 15 साल से ऊपर की बीवी, एज की ऊपर जो बीवी होगी, अगर उसके साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स जबरदस्ती करता है, it is not a crime. और उसी देश में domestic violence act के अंदर सेक्शन 3 में physical, sexual, verbal, emotional abuse को डोमेस्टिक वायलेंस कहते हैं। तो अगर कोई आदमी अपनी पत्नी के ऊपर जबरदस्ती चढ़ा हुआ है तो उस आदमी को आईपीसी के अंदर सजा नहीं मिलेगी, लेकिन domestic violence act के अंदर सजा मिल सकती है। यह कॉन्ट्रडिक्शन में खेल चल रहा है। आगे देखो, negative impact of exception of marital rape. अगर हम एक्सेप्ट एग्जेम्प्ट कर देते हैं marital rape को आईपीसी से, तो इसके नेगेटिव इंपैक्ट क्या है? Number 1, it forces the wife to live in an environment that is emotionally unsupportive, physically violent. ठीक है, और ये क्यों हो रहा है? Because of a strong patriarchal situation, limiting her individuality and dignity. दो कौड़ी की डिग्निटी नहीं रहेगी उसकी। अब एक जिंदा मांस का लोथड़ा की जैसा है, जब इस्तेमाल किया, जिस तरीके से भी इस्तेमाल किया, कोई उसको रोक नहीं सकता। क्यों? क्योंकि एग्जेम्प्टेड है। As per the National Family Health Survey 2015-16, 7% of ever married wife, ever married woman experienced sexual violence, with 83% reporting it from the current husband.
Think about the data, ठीक है। तो ये एक इंपैक्ट है ऑन इंडिविजुअल, ऑन इंडिविजुअलिटी मतलब ऑन ऑन the women जो वाइफ है। दूसरा ऑन रिलेशनशिप, स्वाभाविक है कि अगर इस तरीके के रिलेशनशिप है तो रिलेशनशिप तो टिकेगा नहीं। तो क्या लिखा हुआ है, it indirectly makes the husband the master of the wife, which affects the behaviour, the choices, the thinking of wife as well as the sanctity of the marriage. Justice Verma committee set up after the Nirbhaya case recommended for removal of this exception. Justice Verma committee ने रिकमेंड किया था इसको हटाने का। उसके बाद चिल्ड्रन, बच्चों पे क्या इंपैक्ट पड़ता है? It also forces the children to live in an atmosphere of sexual abuse and violence, carrying the risk of serious developmental issues. रोज अगर अपने मम्मी पापा के साथ इस तरीके की रिलेशंस कोई बच्चा देखता है तो उसकी डेवलपमेंट पे क्या असर पड़ेगा? सोसाइटी में it increases the societal inequalities. लड़की, जेंडर, इसके बेसिस पे वीकनेस दिखाया जाएगा, उसको कम्युनिटी में वीक दिखाया जाएगा, उसको और उसको वो अट्रैक्ट करेगी परपेट्रेटर्स को और ज्यादा उस तरीके की हरकतें करने के लिए। एक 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 एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाता है कि हाँ लड़की है तो टॉलरेट कर लेगी, जितने भी सेक्सुअल असॉल्ट उसका हस्बैंड करे वो यही करना ही उसका धर्म है, ठीक है, पति को खुश करना ही उसका धर्म है। इस तरीके का एटमॉस्फेयर बनाया जाएगा। इंस्टीट्यूशंस पे क्या असर पड़ेगा इस तरीके की एक्सेप्शंस का? It limits the ability of the institution. मतलब क्या? जुडिशियरी, पुलिस। अब जब एक्ट के अंदर ही लिखा हुआ है कि 375 के तहत कोई भी marital rape क्राइम नहीं है, तो पुलिस और जुडिशियरी कैसे सजा देगी? तो ये एक नेगेटिव चीज है जिसके जो हो रहा है because the marital rape is not criminalised, ठीक है। कंसर्न्स क्या क्या है? Marriage is considered as a sacred bond in India, ठीक है। It is important, it is an important institution for survival of the family with living together as its foundation. State's approach was largely non-interventionism in family matters. लेकिन इसकी वजह से कुछ कुछ थ्रेट्स आ रही है, जैसे threat to the institution of marriage as it may amount to excessive interference with the marital relationship. Uh, 172 law commission की एक रिपोर्ट निकली थी, रिपोर्ट नंबर 172 लॉ कमीशन रिपोर्ट 2000 में, उन्होंने कहा था कि अगर हम marital rape को कंसिडर करते हैं, रिकॉग्नाइज करते हैं, तो वो कहीं ना कहीं एक स्टेट की ओवर इंटरफेरेंस या एक्सेसिव इंटरफेरेंस के लाइन में आ जाएगा एक मैरिटल रिलेशनशिप के अंदर। स्टेट कैनॉट इंटरफेयर, हर घर में स्टेट नहीं घुस सकता। आज आप लोग कुछ किए हैं क्या ना? हाँ, क्या उस वो आपके मर्जी से हुआ है? ये ये पूछना ये इडियोटिक है, पॉसिबल नहीं है। ये चीज रिपोर्ट नंबर 172 बताती है। दूसरा, मिसयूज किया जा सकता है, अनदर प्रॉब्लम, लड़की मिसयूज कर सकती है, बिल्कुल कर सकती है, टू हैरास द हस्बैंड, बिल्कुल। Next, subject the entire family system to a great stress. अगर किसी फैमिली में इसको एक, एक अगर अगर क्राइम इस, इस marital rape को क्राइम का दर्जा दे दिया जाए तो इसका इंपैक्ट एंटायर फैमिली सिस्टम पर पड़ सकता है, फैमिली ही नहीं रहेगी, टूट जाएगी। और बहुत ज्यादा सब्जेक्टिव है। हमने उसका हाथ पकड़ा था, उसने कह दिया अब्यूज किया है, तो एक्सेसिव सब्जेक्टिविटी है इसके अंदर। Which thing will be consensual, which part will be non consensual in the same act, कौन सा पार्ट कंसेंसुअल है कौन सा नहीं है, ये कौन समझेगा?
ये सब मेजर प्रॉब्लम्स हैं। तो इंडिविजुअलिटी ऑफ वुमेन ये क्वेश्चन में है पिछले कई सालों से, दशकों से इनफैक्ट, और यहां पे इंश्योर करना है हमें रियल स्पिरिट ऑफ इक्वालिटी। हमें इंडिविजुअल डिग्निटी को मेंटेन करना है, एट द सेम टाइम हमें सेक्सुअल असॉल्ट और वायलेंस इसको रोकना भी है। इसके लिए एक प्रॉपर डेफिनेशन चाहिए हमें marital rape किया, क्योंकि अगर इसको रोका नहीं गया तो it will lead to huge different level inequality को एक डिफरेंट लेवल पे ले जाएगी। एक लेटेस्ट केस है Independent Thought versus Union of India, Independent Thought versus Union of India 2017 का, जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने marital rape को क्राइम का दर्जा दिया है अगर वाइफ जो है आपकी वो 15 साल से 18 साल के बीच में है। लॉ के अनुसार 15 साल के नीचे है फिर तो आप क्राइम कर रहे हो, लेकिन अगर आपकी बीवी 15 से 18 के बीच में भी है तो भी ये क्राइम होगा as per this particular judgment 2017। अगर हम इस चीज को क्रिमिनलाइज कर देते हैं तो हम अपना सोसाइटी को एक प्रोग्रेसिव इंटरप्रिटेशन दे सकते हैं, एक प्रोग्रेसिव सोसाइटी की तरफ बढ़ सकते हैं, provided there are certain risks. इसके अलावा हमें स्टडी करनी पड़ेगी अदर कंट्री में क्या सिचुएशन है। यहीं से निकल कर आता है right of bodily self determination. तो dignity of a body, my body my right, sexual reproductive rights, ये सारी चीजें इससे लिंक्ड है। और हमें चाहिए कि इसके बारे में अवेयरनेस फैलाए सोसाइटी में ताकि वायलेंस को रोका जा सके।
तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगले वीडियो में हम लोग एक और टॉपिक को लेकर आएंगे January 2022 के। तब तक के लिए thank you for watching and do subscribe. Thank you.